हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel maths love पर। दोस्तों मैं हूं विपिन यादव और आप में से कुछ बच्चे ने कमेंट करा था कि सर मुझे अभाज्य गुणनखंड, अभाज्य भाजक इन सब के बारे में बता दीजिए। और हाँ, इसके बारे में जानना जरूरी है। इससे हर एग्जाम में एक सवाल जरूर होता है, चाहे आप रेलवे का एग्जाम दे लीजिए, एसएससी का एग्जाम दे लीजिए, दरोगा वाले एग्जाम में भी पूछे गए हैं, बिहार एसएससी के एग्जाम में भी पूछे जाएंगे, SSC GD में भी पूछे जाएंगे। एक सवाल पक्का होता है और ये 10 से 12 मिनट में आप सारी चीजें सीख जाएंगे। इस सवाल को अभी छोड़ दीजिए, ये तो रेलवे में ग्रुप डी में पूछा गया ही था। एक बात याद रखिएगा, ये अभाज्य गुणनखंड, बात आए समझ में, आगे अभी भूला जाओ, कुछ मत ध्यान रखो। अभाज्य गुणनखंड की संख्या जब कभी पूछ दे आपसे, आपसे पूछ देगा अभाज्य गुणनखंड, क्या पूछ देगा? अभाज्य गुणनखंड की संख्या। और एक ध्यान रखिएगा, अभाज्य भाजकों की संख्या, अभाज्य भाजकों की संख्या, ऐसा जब भी कहा जाता है तो इन दोनों को बनाने के लिए ये दोनों दो बात है, अभाज्य गुणनखंड की संख्या और अभाज्य भाजकों की संख्या। जब भी अभाज्य गुणनखंड की संख्या कहा जाएगा तो आपको देखना है जितने भी नीचे में अभाज्य संख्या रहेंगे उनके पावर का योग आंसर होगा। जैसे ये क्वेश्चन नहीं, क्वेश्चन मान लो दो के पावर तीन दे दिया, तीन के पावर सात दे दिया, पांच के पावर चार दे दिया और कह दिया कि अभाज्य गुणनखंड की संख्या बताइए, बस इसके पावर का योग आंसर होगा, पावर का योग आंसर होगा। जब भी अभाज्य गुणनखंड की संख्या कहेगा पावर का योग, ये सब नीचे में अभाज्य संख्या रहना चाहिए। तीन आ सात दस, दस आ चार चौदह, ये हो गया, यही हो गया इनके अभाज्य गुणनखंड की संख्या। इसका मतलब ये होता है कि ये सारे तो अभाज्य गुणनखंड है ही, ये अभाज्य संख्या है ही, इनकी संख्या है कितनी? तो दो तीन बार, तीन सात बार, पांच चार बार, सात तीन दस आ चार चौदह, इसका आंसर चौदह हो गया। यानी पहले सवाल का आंसर आपका तैयार है, पहले सवाल का आंसर तैयार है, बस इसमें पावर का योग आंसर हो जाता है। अभाज्य भाजकों की संख्या जब भी कहेगा तो आपको सिर्फ बेस का टाइप गिनना है कि कितने टाइप का बेस है, एक दो तीन, यानी तीन प्रकार का है, इसमें पावर से कोई मतलब नहीं, तीन प्रकार का है, यही हो गया आपका आंसर। दोस्तों अब देखो इस सवाल में क्या कहा, नौ के पावर छह, बारह के पावर चार, सात के पावर सात के अभाज्य गुणनखंड का योग बताइए। इसको पढ़ने से पहले छोटा सा बात और मैं समझाना चाहूंगा। अगर मैं आपसे यह कहूं, क्योंकि देखो ये पहले ही मैंने कहा कि भाई बेसिक से हम यहां चलेंगे, नौ के पावर चार, इस नौ को आप ऐसे लिखिए, इस नौ को आप ऐसे लिखिए कि अभाज्य संख्या के रूप में हो जाए, तो कैसे लिखेंगे आप? नौ को आप तीन गुना तीन लिख सकते हैं, इसका पावर चार लिख सकते हैं। आप इस तीन को तीन का स्क्वायर भी लिख सकते हैं, इसका पावर चार लिख सकते हैं। और आप इस तीन को देखिए, कोई भी संख्या के पावर पर पावर होता है, ब्रैकेट होता है, पावर में पावर गुना होता है, दो चौके आठ हो गया, यानी तीन के पावर आठ, और तीन एक अभाज्य संख्या है, यह एक प्राइम नंबर है, प्राइम नंबर है। तीन क्या है? अभाज्य संख्या, यानी नौ को हम इस रूप में लिख सकते थे, नौ के पावर चार को। यहां भी समझ सकते हैं, इस तीन का भी पावर चार है और इस तीन का भी पावर ये चार है, यहीं से चल जाते, बेस समान गुना में बेस एक बार लिखा जाएगा, अब पावर में पावर जुट जाएगा, तो चार आ चार आठ हो गया। बोलिए तीन के पावर आठ यहां भी हुआ, तीन के पावर आठ यहां भी हुआ। आप ऐसे लिख सकते थे। अगर मैं कहूं कि बारह के पावर सात दे दिया है मैंने, और बारह को मैं चाहता हूं अभाज्य गुणनखंड के रूप में लिखना, तो कैसे लिखूंगा? तो बारह को आप लिख सकते हो दो दूना चार, चार तिहाई बारह। आपको ऐसे भी नहीं आता है, कोई बात नहीं, आप बारह को यहां लिखिए, prime factor तोड़िए, इसी को बोलते हैं prime factor यानी अभाज्य गुणनखंड। दो से लगाइएगा छह बार में लगेगा, दो से लगाइएगा तीन बार में लगेगा, यानी दो दो बार तीन एक बार, दो दूना चार, चार तीन बारह हो जाएगा, दो दो बार तीन एक बार। इस पूरे का पावर सात है जी, आप इसको कह सकते हो इस दो का पावर सात, इस दो का पावर सात, इस तीन का पावर सात, क्योंकि इस पूरे का पावर सात है। ये बारह के पावर सात था, बारह को इतना लिखे, सात है तो सात, यानी इस पूरे का पावर सात है, आप ऐसे लिख सकते हैं। अब इसको आप ऐसे लिख सकते हैं, इन दोनों का तो बेस समान है, गुना में है, पावर में पावर जुट जाएगा, तो दो के पावर सात और सात कितना हो जाएगा चौदह, यहां तीन का पावर कितना हो जाएगा सात, यानी इसको ऐसे लिख सकते थे। अब इतना नहीं करेंगे एग्जाम में, आपको क्या करना है, मने मने ये बारह के पावर सात है, आपको तोड़ना आना चाहिए कि भैया बारह चार तिहाई बारह, चार होता है दो के पावर दो और ये तीन, ऐसे ही तोड़िएगा कि नीचे हमेशा अभाज्य संख्या रहे। तो ये हो गया दो के पावर दो चार, चार तीन बारह, यहां पावर सात, ये दो के पावर सात दूना चौदह हो गया, तीन के पावर सात हो गया, ऐसे लिखना है। तो अगर कोई आपसे कह दे कि बारह के पावर, बारह के पावर दस इतना में, इतना में दो बात पूछ दे, एक पूछ दे आपसे कि अभाज्य गुणनखंड, क्या पूछ लिया जाए आपसे, अभाज्य गुणनखंड की संख्या।
अभाज्य गुणनखंड की संख्या बता दो, और दूसरा कोई व्यक्ति आपसे पूछ दे कि अभाज्य भाजकों की संख्या बताइए कितनी होगी, अभाज्य भाजकों की संख्या कितनी होगी। अगर अभाज्य गुणनखंड या अभाज्य भाजक है, अभाज्य गुणनखंड वाला में हमेशा पावर का योग आंसर होता है दोस्तों, पावर का योग, किसका योग? पावर का योग, लेकिन किसके पावर का योग? जो अभाज्य संख्या रहेगा उसके पावर का योग। और अभाज्य भाजक की संख्या जब भी कहेगा तो बेस का टाइप देखना है, बेस का टाइप गिन कर लिख देना है बस। अब देखिए तो इस 12 के पावर 10 में हम सोचेंगे 12 को कैसे तोड़े, 2 के पावर 2 4 तीन बारह, इसका पावर 10 है, यानी 2 के पावर हो गया 10 दूना 20 और 3 का पावर सिर्फ 10 हुआ, क्योंकि इसका पावर कुछ नहीं तो 1 होगा, 1 से 10 गुना तो 10 होगा, दो बीस बार तीन दस बार। अभाज्य गुणनखंड की संख्या पूछा जा रहा है दोस्तों, अभाज्य गुणनखंड की संख्या के लिए पावर का योग आंसर हो जाएगा, तो बोलिए 20 प्लस 10 कितना हो जाएगा, 30 हो जाएगा। आपका आंसर 30 हो गया। इसी में कह देगा जरा बताइए कि अभाज्य भाजक की संख्या, तो अभाज्य संख्या देखिए कितने टाइप का है, एक दो, दो टाइप का है। बेस का टाइप गिनकर लिख दीजिए कि कितने टाइप का है, यही आंसर हो गया। अब दोस्तों एक बात और समझ लो, अगर मैंने लिख दिया 3 के पावर 7 और यहां लिख दिया 2 के पावर 5, यहां लिख दिया 3 के पावर 1, एक तो नहीं लिखेंगे तो भी रहता है, एक रहता ही है। इसमें पूछ दिया आपसे अभाज्य गुणनखंड की संख्या, तो कहेंगे सर इसका पावर कुछ नहीं तो एक होगा, सात पांच बारह एक, तेरह आंसर होगा। और पूछ दिया अभाज्य भाजकों की संख्या, 1 2 3, तीन टाइप का नहीं है, दुइये टाइप का है, दुइये टाइप का है, ये तो 3 है तो 3, दो टाइप का है 3 2, तो आपका दुइये टाइप कहेंगे। यही हो गया अभाज्य भाजक की संख्या, यह अभाज्य गुणनखंड की संख्या। लेकिन अभाज्य गुणनखंड ना कहे, अभाज्य गुणनखंड ना कहे, अभाज्य भाजक ना कहे, आपसे कह देगा सभी गुणनखंड की संख्या। बात आए समझ में? सभी गुणनखंड की संख्या यानी टोटल नंबर ऑफ Divisor आपसे पूछ देगा, टोटल नंबर ऑफ Divisor ये पूछ दिया तो क्या करना है, तो क्या करना है? पहली बात ये बताओ, 3 यहां एक बार है, इस पूरे को हम अरेंज करके ऐसे लिख सकते हैं। कैसे लिख सकते हैं जी? ऐसे लिख सकते हैं, 3 7 बार, 3 एक बार, तो 3 हो गया 8 बार, 2 हो गया 5 बार, 2 हो गया 5 बार, 3 हो गया कितने बार, 8 बार।
अब जब ऐसा रहेगा ना सभी गुणनखंड की संख्या, तो कुछ नहीं करना है, पावर में एक जोड़ना है, पावर में एक जोड़ना है और आपस में गुना कर देना है, बेस को छोड़ देना है। पांच आ एक छ, आठ आ एक नौ, नौ छ के चौवन, चौवन हो जाएगा आंसर, चौवन हो जाएगा आंसर। सभी गुणनखंड की संख्या जब भी कहेगा तो। अब जैसे मान लो दो हो गया चार बार, तीन हो गया दो बार, पांच हो गया दो बार, ऐसे है। और आपसे कह देगा सभी गुणनखंड, क्या कह देगा, सभी गुणनखंड की संख्या क्या होगी। आपको जब भी कहा जाए सभी गुणनखंड की संख्या, तो ये पावर का योग मत करिएगा, अभाज्य गुणनखंड में पावर का योग होता है। सभी गुणनखंड की संख्या कहेगा, पावर में एक एक जोड़कर आपस में गुना करिए, इसमें एक ऐड कर लीजिए, plus one plus one plus one add करिए, तो ये पांच तीन और ये तीन हो गया, पांच तिहाई पंद्रह, पंद्रह तिहाई पैंतालीस, पांच तिहाई पंद्रह, पंद्रह तिहाई कितना हो गया पैंतालीस। दोस्तों ये तो सभी गुणनखंड की संख्या हो गया। अगर आपसे कह दे कि सम गुणनखंड की संख्या बताइए, सम, सम गुणनखंड, सम गुणनखंड की संख्या, मतलब केवल सम संख्या कितना होगा जो इसको काट देगा। इसके लिए आपको क्या करना है, ये जो आपका प्रश्न है, ये जो आपका प्रश्न है, ये आपका प्रश्न है, क्वेश्चन है, इसमें सम गुणनखंड की संख्या जब निकालना हो ना, तो क्या करना है ना कि सम जिसके बेस में होगा इसके पावर को सिर्फ जीव का त्यों लिख दीजिएगा, चार का चार, बाकी सबके पावर में एक एक ऐड करिएगा, तो दो में एक ऐड करिएगा तीन होगा, और यहां पावर कितना था हमारा, पावर यहां हाँ दो है, तो इसमें भी एक ऐड करेंगे तो ये हो गया दो एक तीन। अब देखिए चार तिहाई बारह, बारह तिहाई छत्तीस, छत्तीस को हो जाएगा सम गुणनखंड। इसी में कह देगा कि बताओ जरा विषम गुणनखंड कितने होंगे और Divisor, विषम गुणनखंड, विषम गुणनखंड की संख्या कह देगा, तो विषम गुणनखंड की संख्या कह देगा, आपको क्या करना है, इस पूरे को छोड़ देना है। अभी तो हमने सम गुणनखंड वाला में सिर्फ इसके पावर को जीव का त्यों लिखा, कुछ ना जोड़ा, लेकिन अब मैं क्या करूंगा, अब मैं ये करूंगा कि इस पूरे टर्म को छोड़ दूंगा, विषम वाला में सम जाएगा ही नहीं, बस बाकी फिर वही काम, दो एक तीन, पावर में एक एक जोड़कर गुना, दो एक तीन, तो तीन तिहाई कितना हुआ नौ। अब देखिए विषम गुणनखंड नौ, इसको काटने वाला विषम संख्या नौ गो, छत्तीस गो सम संख्या, तो छत्तीस और नौ टोटल हो गया पैंतालीस गो। यही तो बात है। इतना बात आप समझ गए तो बहुत बड़ी बात समझ गए। अब देखिए सारे सवाल आप गर्दा उड़ा देंगे। अब देखिए पहला सवाल, सवाल कहता है इतना में अभाज्य गुणनखंड का योग क्या होगा। इसमें अभाज्य गुणनखंड का योग पूछा है, संख्या नहीं पूछा है, संख्या नहीं पूछा है, ध्यान रखना। ये भटका देता है ये क्वेश्चन, लगभग विद्यार्थी गलत बना के आया एग्जाम में। संख्या कहता अगर अभाज्य गुणनखंड की संख्या, पहले तो नौ को लिखोगे आप तीन का स्क्वायर, बारह को लिखोगे दो का स्क्वायर चार, चार तिहाई बारह, उसके बाद क्या लिखोगे भाई, सात है, सात के पावर सात, इस पूरे को तीन का स्क्वायर यहां हो गया, तीन का पावर एक यहां हो गया, तीन का पावर ये चार हो गया टोटल, सॉरी तीन हो गया, तीन का पावर कितना हो गया जी, तीन का पावर तीन हो गया, दो यहां एक यहां। अब देखो, अच्छा इसका पावर, ओहो मैंने मिस्टेक कर दिया, देखो इन नौ को लिखेंगे तीन का स्क्वायर, इसका पावर छह है तो छह लिखेंगे गुना, बारह को लिखेंगे हम दो के स्क्वायर चार, चार तीन बारह, इसका पावर चार है, बारह के पावर चार, सात के पावर कितना है सात, तीन के पावर छह दूना बारह, यहां दो का पावर कितना हो जाएगा जी, दो चौके आठ, तीन का पावर कितना हो जाएगा जी, तो चार। अब देखिए सात के पावर सात, नीचे सारे अभाज्य संख्या है क्या है, हाँ तीन को अरेंज कर सकता हूं मैं, तीन यहां बारह बार, तीन यहां चार बार, तो तीन टोटल हम एक बार और ऐसे लिख लेते हैं, दो के पावर आठ, तीन के पावर हो जाएगा बारह, चार कितना सोलह बार, सात हुआ सात बार। हाँ इधर ही लिख सकते थे, कोई दिक्कत नहीं, कहीं भी रहे तीन, इधर सोलह बार चाहे उधर सोलह बार, कोई दिक्कत नहीं है। दो आठ बार, तीन सोलह बार, सात सात बार। अगर मुझसे पूछता कि अभाज्य गुणनखंड की संख्या क्या होगी तो पावर का योग आंसर होता, सभी पावर का योग। यह बात नहीं पूछा, कहा कि अभाज्य गुणनखंड का योग बताओ, तो इसमें अभाज्य गुणनखंड है कौन, यही दो तीन सात तो है। आपसे पूछा दो तीन और सात का योग पूछा, सात तीन दस, दस सात दो बारह, आपका आंसर बारह होता, ऑप्शन बी आंसर होगा। और ये जानबूझ के ऐसे कहा, आप सीधे निकाल देंगे, इसमें से तीन निकलेगा, दो निकलेगा, तीन निकलेगा सात, तो सात तीन दस, दस दो बारह, इसमें दो होगा सात और दो नौ, आए में से तीन ले लिए, सब जोड़ के बारह, यही आंसर हो जाता। हाँ अगर मुझे पूछता इसमें कि जरा बताओ अभाज्य, अभाज्य गुणनखंड की संख्या क्या होगी, अभाज्य गुणनखंड की संख्या, तब तो गुणनखंड की संख्या कहता तो सभी पावर का योग आंसर सोलह आठ चौबीस और सात इकतीस हो जाता, ये इकतीस आंसर हो जाता दोस्तों। अगर इसी में पूछता मुझे अभाज्य भाजकों की संख्या, हमसे पूछता अभाज्य भाजकों की संख्या, तो भैया हम क्या करते, बेस की टाइप गिनकर लिख देते, कितने टाइप का है, एक दो तीन टाइप का है अभाज्य संख्या, यहां ये हो जाता हमारा आंसर। तो ये तीन सवाल एक ही सवाल में हो गया, ठीक है। अब आ जाइए आगे बढ़ते हैं। कहता है 120 के विषम और सम भाजकों की कुल संख्या। 120 को कैसे लिखोगे, पंद्रह अठे बीस से आठ को लिखोगे दो का क्यू आठ, आठ त्रि चौबीस, चौबीस पचे एक सौ बीस, यही तो हुआ। इसका पावर कुछ नहीं तो एक, इसका भी कुछ नहीं तो एक। अब कुछ लोगों को ये तोड़ने नहीं आएगा, तो अभी बोले कि भाई सीखिए। 120 को दो से भाग लगाइएगा 60, दो से भाग लगाइएगा 30, दो से भाग लगाइएगा 15, तीन से भाग लगाइएगा तो 5, दो मिला तीन बार, तीन एक बार, पांच एक बार, दो मिला तीन बार, तीन एक बार, पांच एक बार, यही तो बात है। अब आपको पूछा विषम और सम भाजक की कुल संख्या कितनी है, तो अगर विषम भाजक पूछा तो कोनो बड़ा बात नहीं है। विषम वाला में ये पूरे दो को छोड़ देते हैं, बाकी के पावर में एक एक जोड़कर आपस में गुना, एक एक जोड़कर आपस में गुना, तो दो गुना दो, दो गुना दो कितना हो गया चार। विषम वाला में सम वाला को छोड़ देते हैं और सम गुणन खंड कितने होंगे, तो इसके पावर को जीव का त्यों लिखते हैं, बाकी सबके पावर में एक एक जोड़ते हैं, इसमें केवल नहीं जोड़ते हैं। तीन दूना छह दूना बारह, तो चार और बारह देख लीजिए किसमें है, यहां है। पहले विषम गुणनखंड चार, फिर सम गुणनखंड बारह, यहां उल्टा दिया हुआ है ऑप्शन ए में, ऑप्शन सी आपका आंसर हो गया। चले आगे, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अब बताइए ये सवाल आ जाइए, ये सवाल इसमें कहता है नीचे देखो सब अभाज्य संख्या है, कितने गुणनखंड सम है, तो देखो दो के पावर सात है, तीन के पावर चार है, पांच के पावर तीन है, सात है यहां, इसका पावर कुछ नहीं तो एक होगा। कितने गुणनखंड सम है, सम, सम जब कहेगा, सम गुणनखंड जब भी कहेगा तो ई वाला पावर जीव का त्यों, जिसके बेस में दो है उसके पावर जीव का त्यों। सब में अब एक एक जोड़िए, सब में एक एक जोड़िए, सब में एक एक, चार एक पांच, तीन एक चार, एक एक दो, आपस में गुना कर दीजिए, बेस से मतलब नहीं। सात पचे पैंतीस, चौका एक सौ चालीस, दूना दो सौ अस्सी, दो सौ अस्सी आपका आंसर हो गया ऑप्शन बी। अगर इसी में कहता कि विषम गुणनखंड कितने हैं जी, विषम गुणनखंड कितने हैं, तो ये पूरे टर्म छोड़ देते, पांच चौका बीस, बीस दूना चालीस, यही होता ना, पांच चौके बीस, बीस दूना चालीस विषम। और कहता टोटल, टोटल बताइए, टोटल, टोटल कितना, तो टोटल वाला में सब में जोड़ते, या आठ आता है, या आठ पचे चालीस, चालीस चौका एक सौ साठ, एक सौ साठ दूना, एक सौ साठ दूना तीन सौ बीस।
देखिए टोटल आता 320, इस सब में एक एक जोड़ते, टोटल कहा जाता तो इसमें भी एक जोड़ते, तो आठ पचे चालीस, चालीस चौका एक सौ साठ, एक सौ साठ दूना एक सौ साठ दूना तीन सौ बीस, टोटल 320 गुणनखंड होते। विषम वाला 40, सम वाला 280, 280 या 40 जोड़ेंगे 320 हो जाएगा। क्या बात है। आइए जरा ध्यान दीजिएगा। अगला सवाल कहता है कि बयालीस सौ के गुणनखंड की संख्या। अब बयालीस सौ को कैसे तोड़ोगे? चाहे तो आप ऐसे तोड़ सकते हो, पहले इक्कीस लिख देंगे, इक्कीस इक्कीस दूना बयालीस, यानी इसको हम बयालीस गुना सौ लिख सकते हैं। बयालीस को तोड़ना आसान बात है, सतिया इक्कीस, इक्कीस दूना बयालीस, दो गुना तीन, दो तिया छह, छह सत्ते बयालीस, और सौ को तोड़ना दो के पावर दो के पावर दो चार, दो के पावर दो चार, और पांच के पावर दो पच्चीस, पच्चीस चौका सौ। अब दो हमारा एक बार यहां, दो बार यहां, दो मिला टोटल तीन बार, तीन बार, तीन मुझे मिला एक बार, पांच भी मिला दो बार, और सात मिला सिर्फ एक बार। अरेंज कर दिया हमने। बयालीस गुना सौ, बयालीस सौ हो गया, दो तिहाई छह, छह सत्ते बयालीस, सब अभाज्य संख्या है। दो एक बार, दो दो बार, तो दो तीन बार, तीन एक बार, पांच दो बार, सात एक बार। अब हमें क्या निकालना है? गुणनखंड की संख्या। इतना में बयालीस सौ के गुणनखंड की संख्या टोटल पूछा है, सभी के पावर में एक एक जोड़कर आपस में गुना, एक जोड़ोगे तो क्या हो जाएगा? चार दूना आठ, तिरी चौबीस दूना अड़तालीस, आपका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नहीं हो जाएगा? सभी के पावर में एक जोड़कर आपस में गुना करिएगा, सभी के पावर में एक जोड़कर आपस में गुना करिएगा, तो बोलिए चार दूना आठ, तिरी चौबीस दूना बयालीस हो गया, चौबीस दूना अड़तालीस हो गया कि नहीं? Option A answer. दोस्तों अगला सवाल आ जाइए, अगला सवाल देखिए, कहता है कि दो सौ छप्पन के कितने गुणनखंड पूर्ण वर्ग है? अच्छा सवाल है। दो सौ छप्पन के कितने गुणनखंड पूर्ण वर्ग है? दो सौ छप्पन को ना फैक्टर तोड़ दीजिए, इसके कितने गुणनखंड पूर्ण वर्ग है? दो से लगाइएगा एक सौ अट्ठाईस, दो से लगाइएगा चौसठ, दो से लगाइएगा बत्तीस, दो से लगाइएगा सोलह, दो से लगाइएगा आठ, दो से लगाइएगा चार, दो से लगाइएगा दो, दो से लगाइएगा एक। अब देखिए पूर्ण वर्ग संख्या कौन होता है? पूर्ण वर्ग संख्या वो होता है जो किसी का वर्ग है, नहीं एक पूर्ण वर्ग संख्या है जी, एक का वर्ग एक होता है, एक का वर्गमूल एक होता है, जिसका वर्गमूल भी पूरा पूरा बन जाए वही तो पूर्ण वर्ग संख्या है। इसका वर्गमूल पूरा पूरा बन जाता है, एक का वर्गमूल एक। ये हो गया आपका पहला पूर्ण वर्ग संख्या। देखिए एक, ये पूर्ण वर्ग संख्या, ये पूर्ण वर्ग संख्या, ये पूर्ण वर्ग संख्या, ये पूर्ण वर्ग संख्या। दो छप्पन का वर्गमूल सोलह होता है, चौसठ का आठ होता है, सोलह का चार होता है, चार का दो होता है, एक का वर्गमूल एक होता है। एक, दो, तीन, चार, पांच, इसके कितने गुणनखंड पूर्ण वर्ग है? तो पांच गुणनखंड पूर्ण वर्ग है जी। और याद रहे, कोई भी पूर्ण वर्ग संख्या होगा तो पूर्ण वर्ग संख्या के अंत में दो, तीन, सात, आठ या सिंगल जीरो नहीं आता है, सिंगल जीरो नहीं होगा। कोई भी पूर्ण वर्ग संख्या के अंत में दो, तीन, सात, आठ या सिंगल जीरो नहीं होगा, कभी भी नहीं। ये जितने भी पूर्ण वर्ग संख्या है इसके अंत में दो, तीन, सात, आठ या सिंगल जीरो नहीं है। इसके अंत में आठ है, ये पूर्ण वर्ग नहीं है। इसके अंत में दो है, पूर्ण वर्ग नहीं है। इसके अंत में आठ है, पूर्ण वर्ग नहीं है। इसके अंत में दो है, ये पूर्ण वर्ग नहीं है। कोई भी पूर्ण वर्ग संख्या के अंत में दो, तीन, सात, आठ या सिंगल जीरो नहीं होता है। इस बात को नोट कर लीजिए। कहां? दिमाग में। आइए, कहता है सात सौ उनतीस के कितने गुणनखंड पूर्ण वर्ग है? नौ, सात सौ उनतीस, सात सौ उनतीस, दो, तीन, सात, आठ या सिंगल जीरो नहीं आता है। ये सात सौ उनतीस है जी। सात सौ उनतीस को आप फैक्टर तोड़ोगे, सबसे पहले दो से तो ये लगेगा नहीं, तो तीन से लगाओगे, तीन से तो चौबीस तिहाई बहत्तर, तीन तिहाई नौ, तीन से लगाओगे तीन अठे चौबीस, तीन एकम तीन, तीन से लगाओगे सत्ताईस तिहाई इक्यासी, तीन से नौ तिया सत्ताईस, तीन तिहाई नौ, तीन से लगाएंगे एक बार में। पूर्ण वर्ग संख्या कौन मिला जी? एक पूर्ण वर्ग संख्या, नौ पूर्ण वर्ग संख्या, इक्यासी पूर्ण वर्ग संख्या और दो सौ तैतालीस नहीं, सात सौ उनतीस पूर्ण वर्ग संख्या, जिसके अंत में दो, तीन, सात, आठ सिंगल जीरो आ जाए, तीन आ जाए, सात आ जाए, तीन आ जाए, ये पूर्ण वर्ग नहीं है। एक, दो, तीन, चार, इसके कितने गुणनखंड पूर्ण वर्ग हैं? ऑप्शन बी, पक्का। अब देखिए अगला सवाल, इत-, इसके कितने गुणक सम संख्या है? गुणक कहे गुणनखंड कहे एक ही बात है। नीचे देखिए सब अभाज्य संख्या है ना, ये बात देख लेना जरूरी है, नहीं तो अरेंज करना होता है। कितने गुणक सम है, तो जिसके बेस में दो है उसके पावर जीव का त्यों लिखते हैं सम गुणक में, बाकी सबके पावर को एक बढ़ा दो, दो आ एक तीन, तीन आ एक चार, बढ़ा दो, पांच आ एक छह, लो आठ तिरी चौबीस, चौबीस चौका, चौबीस चौका कितना छियानवे, छियानवे गुना छह, यानी लास्ट में ये पांच सौ छिहत्तर हो जाएगा, छह एक छत्तीस के छह हासिल तीन, नौ छह के चौवन, चौवन आ तीन संतावन, पांच सौ छिहत्तर, ऑप्शन सी आंसर। यही तो हो गया। इसके कहता विषम गुणक, तो ये पूरे टर्म छोड़ देते और पावर एक बढ़ा के तीन, एक बढ़ा के चार, एक बढ़ा के छह, तीन चौके बारह, बारह छक्के, बारह छक्के बहत्तर, ये हो जाता। कहता सभी गुणनखंड या सभी गुणक, तो सबके पावर में एक एक जोड़कर आपस में गुना कर देते, यही तो हो जाता। अब अगर मैं इसके बारे में पूछूं आपसे कि इसके कितने गुणक विषम संख्या है, कितने गुणक विषम संख्या है, तो सम वाला जिसके बेस में दो है ना, उस टर्मे को छोड़ दीजिए पूरे को, और यहां से छह पचे तीस, तीस सते दो सौ दस, आपका आंसर हो गया ऑप्शन सी। पक्का? देखिए ना, देखिए ना, इतना आसान गणित होता है, आप झूठों के डरित रहते हैं। इसके गुणनफल में कुल अभाज्य गुणनखंड की संख्या ज्ञात करिए। कुल अभाज्य माने सब बताना है तो सबके पावर में एक एक जुड़ेगा, लेकिन नीचे क्या अभाज्य संख्या सब है? नहीं। तो गुणनफल में कुल अभाज्य गुणनखंड ज्ञात कीजिए। तो देखिए एक बात बताइए, दो का क्यू लिख सकते हैं, इसका पावर दस है। नौ को तीन का स्क्वायर लिख सकते हैं, इसका पावर सात है, सात के पावर आठ है। दोस्तों ये दो के पावर दस तिहाई तीस हुआ, गुना तीन के सात दूना चौदह हुआ, गुना सात के पावर आठ है। कहता है गुणनफल में कुल अभाज्य गुणनखंड की संख्या, सभी गुणनखंड ना, अभाज्य गुणनखंड, अभाज्य गुणनखंड कहा तो सभी पावर का योग आंसर। तो चौदह आ आठ बाईस आ तीस बावन, ऑप्शन सी आपका तीस प्लस चौदह प्लस आठ कितना हो गया बावन। अगर इसी सवाल में कहता सभी गुणनखंड की संख्या अभाज्य नहीं लगाता, तब तो सबके पावर में एक एक जोड़कर आपस में गुना करना होता। इसमें सिर्फ अभाज्य गुणनखंड, इसको काटने वाला केवल अभाज्य गुणनखंड बावन गो होगा, बावन, फिफ्टी टू। बताइए इसके गुणनफल में कुल अभाज्य गुणनखंड ज्ञात कीजिए, जैसा पिछला सवाल। आप क्या करोगे, सोलह को दो के पावर चार, इसका पावर सात लिख दोगे गुना, सत्ताईस को तीन का क्यू लिख सकते हो, इसका पावर छह, पांच के पावर नौ। अब इस दो का पावर सात चौके अट्ठाईस लिख सकते हो, तीन का पावर छत्री अठारह लिख सकते हो, पांच के पावर नौ लिख सकते हो। सभी को जोड़ दीजिए, अठारह अट्ठाईस अठारह कितना हो गया, छियालीस छियालीस नौ चौवन, छियालीस और नौ पचपन, ऑप्शन सी आंसर हो जाएगा पक्का। अब देख लो तो 512 के कितने गुणक पूर्ण वर्ग होते हैं, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। मैं उम्मीद करता हूं कि इसका जवाब आप सही दे पाएंगे। तो नीचे कमेंट बॉक्स में इसका जरूर बताइएगा कि इसके कितने गुणक पूर्ण वर्ग होते हैं। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। Thank you, best of luck.